omshanti. तो हम सब के बीच में हमारे आदरणीय राजयोगी डॉक्टर बनारसी भाई जी उपस्थित हैं। हम एक हाथ हिलाकर आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। आप बिहार की धरनी से निकले ईश्वर के अनमोल रतन हैं। 1973 में होम्योपैथी में ग्रेजुएशन करने के बाद आपने अपना संपूर्ण जीवन ईश्वरीय सेवाओं के लिए समर्पित किया। वर्तमान में आप हमारी जो मेडिकल विंग है, जिसकी स्थापना 1985 में हुई थी, उस मेडिकल विंग के आप एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी हैं। शांतिवन में जो हेल्थ केयर सेंटर है, एवर हेल्दी हॉस्पिटल है, उसके आप डायरेक्टर हैं। और माउंट में जो हमारा ग्लोबल हॉस्पिटल है, उसके आप ट्रेजरर हैं। पूरे भारत भर में हेल्थ अवेयरनेस के कैंपेन आपने बहुत चलाए हैं। यहाँ तक कि माउंट आबू में भी होलिस्टिक हेल्थ कॉन्फ्रेंसेस आपने अरेंज की है, 40 से भी अधिक। और हेल्थ से रिलेटेड सेमिनार्स, एग्जीबिशंस, लेक्चर्स तो आपने अनेकानेक अरेंज करवाए हैं। हमारे पास माउंट आबू में और माउंट आबू के आसपास जो ट्राइबल कम्युनिटी है, उनके लिए विलेज आउटरीच प्रोग्राम जो ग्लोबल हॉस्पिटल चलाता है, उसके पीछे भी की पर्सन के रूप में आपका ही योगदान है। बहुत सारी हम देखते हैं अलग अलग भारत भर के स्थानों में जाकर आप हेल्थ के बहुत बड़े कॉन्फ्रेंसेस भी आयोजित करते हैं, जिसके आधार से मेडिकल फील्ड के लोग भी बाबा के इजीली बनते जाते हैं। तो बाबा की सेवाओं में आपका बहुत बड़ा योगदान है। इतना ही नहीं, इस यज्ञ भूमि में जो भी हमारे सीनियर भाई बहनें दादियाँ होते हैं, हेल्थ से रिलेटेड कोई भी इश्यू हो, तुरंत आप उनके पास पहुंचते हैं और जो भी उनके लिए करना उचित होता है आप उनके लिए तुरंत कदम उठाते हैं, उनके अंग संग रहते हैं, मोरल सपोर्ट प्रदान करते हैं और उनको स्वस्थ करके ही फिर चैन की सांस लेते हैं। और इस कारण से वरिष्ठों के साथ आपका बहुत क्लोज कनेक्शन रहा है।
तो आज हम चूँकि बहुत वरिष्ठों के अनुभव भी आपके पास हैं, आपके अपने भी अनुभव हैं, उस अनुभव के आधार से हम आपसे सुनेंगे कि एवर रेडी स्थिति या नष्टोमोहा स्थिति हम कैसे बनाएं। आदरणीय भ्राता जी।
Thank you दीदी। omshanti. यहाँ बैठे बैठे आप सबको देख रहा था, कितनी भाग्यशाली आत्माएं हैं सारी दुनिया। आज महाशिवरात्रि है ना, मंदिरों में घंट बजा रहे हैं। किस लिए? दर्शन के लिए। उपवास कर रहे हैं। और ये महान आत्माएं, भाग्यशाली आत्माएं <clears throat> Shiv बाबा के घर में, घर तो भगवान का सब जगह है, लेकिन ये ओरिजिनल कहेंगे, ओरिजिनल घर में महाशिवरात्रि के दिन क्या कर रहे हैं? तपस्या कर रहे हैं। सोचो कितने भाग्यशाली आप सब हैं। कैसा डेट दीदी ने निकाला है, महाशिवरात्रि के दिन भगत मंदिर में और बाबा के बच्चे बाबा के गोद में। सोचो, ब्राह्मण तो 10-12 लाख हैं, लेकिन 10-12 लाख में से भी आप विशेष रतन हो जो बाबा के गोद में आराम से भगवान को क्या कर रहे हैं? भगवान को आप रिझा रहे हैं या भगवान आपको प्यार कर रहा है? हैं? कितना वरदान दे रहा है। कल शाम को कितना वरदान दिया, पवित्र भाव का वरदान दिया। सोचो कितनी बड़ी बात है। पवित्रता को अपनाने के लिए, योगी भाव बनने के लिए लोग क्या से क्या करते हैं, और आप महान आत्माएं कितना साधारण सिंपल रीति से, पता नहीं किस जन्म में भगवान को क्या आपने किया है, रिझाया है, दिल उनका मोह लिया है कि बाबा आज के दिन बुला करके रिटर्न दे रहा है। दे रहा है या नहीं दे रहा है? दे रहा है ना। तो लक्की है ना, भाग्यशाली है ना, एवर रेडी है ना, या बनना है?
एवर रेडी हैं। अब एवर रेडी दो तीन पर कई प्रकार के होता है। भाई कहीं जाना है एवर रेडी रहते हैं। कई लोग दीदी के दिल जीत लेते हैं, फोन करेंगे भाई प्रदर्शनी में जाना है, दीदी 2 मिनट में आ रही हूँ रुको, एवर रेडी। उनको भी एवर रेडी कहते हैं। कई होते हैं कि दीदी अभी 5-10 मिनट लगेगा, आधा घंटा लगेगा, आप चलो हम शाम तक आ जाएंगे। होता है ना एवर रेडी। इशारा मिला रवाना हुए, उसको एवर रेडी कहते हैं। स्थूल रीति से। अब सूक्ष्म रीति से, क्योंकि दोनों टॉपिक बड़ा ये है, सिंपल नहीं है। नष्टो मोहा एवर रेडी। तो हम एवर रेडी बाबा किसको कहता है? ये भी एक बहुत अच्छी गुण है। तैयार रहें सेवा में, तैयार रहें बड़ों की आज्ञा को पालन करने के लिए। आवाज निकले प्रैक्टिकल, एवर रेडी। लेकिन अब बाबा एवर रेडी किसको कहता है? बाबा एवर रेडी उनको कहता है जो विदेही हैं। नहीं तो बुलावा हो और देह में ही फंसे रहें। सोचो, बुलावा कह के तो नहीं आएगा ना। अचानक अचानक बाबा ने कहा, कई बार कह दिया कि भाई अचानक पेपर होगा, तो हमारा अभ्यास पहले से होगा, तब तो हम ऊपर से इशारा हुआ और इशारा होने के पहले हम हाजिर हैं, बाबा आ गए। सोचो, तो हम विदेही, शरीर में रहते शरीर से न्यारा, जिसको कहें कि सोल कॉन्शियस स्थिति, आत्म अभिमानी। बाबा को क्या हुआ? ब्रह्मा बाबा को सोल कॉन्शियस, भगवान ने कहा बच्चे तुम आत्मा हो, धुन सवार हो गई बाबा को। हमको दीदी ने कोर्स कराया कि आप आत्मा हो, हमको ज्ञान हो गया, भाषण कर सकते हैं, कोर्स करा सकते हैं, अनुभूति नहीं है। और बाबा ने इतना अनुभूति किया सोल कॉन्शियस का कि अपने शरीर का भान को भुला दिया। एक तो आदमी तपस्या करके खुद वर्णन करता, ओह दीदी आज योग बहुत अच्छा लगा है, विदेही हो गए हैं, शरीर का भान नहीं रहा।
मुख से वर्णन करते हैं। एक वो है कि विदेही व्यक्ति, दूसरे कहते हैं भाई आप तो दिखाई नहीं देते हैं, आप तो फरिश्ता लग रहे हैं, आपसे वाइब्रेशन आ रहा है, आपसे लाइट आ रही है। कौन सा विदेही बनना है? मुख से हम वर्णन करें या दूसरे कहें? बाबा ने, दूसरे लोगों ने कहा, बाबा ने कभी नहीं कहा कि मैं आत्मा हूं, मुझे आत्मा देखो। खुद पुरुषार्थ किया। और बाबा देखो इतना बड़ा मर्चेंट था, बिजनेसमैन था, क्या बाबा को बिजनेस में मोह नहीं था? छोटे से थोड़े से ऊपर लेकर के यहां तक आया था। इतना मेहनत किया था कि राजाओं के साथ उनका संपर्क हो गया था। और वो बिजनेस को एक सेकंड में एक धक से छोड़ देना, नष्टो मोहा बन जाना, कितना बड़ा सोल कॉन्शियस के स्टेज बनाया होगा। आज हम कुछ करें, घर में नया काम करें, तो हमको परिवार से राय लेनी पड़ेगी, बच्चों से, वाइफ से, रिश्तेदारों से, भाई ये चीज़ हम आश्रम को देते हैं या ये चीज़ हम समाज सेवा में लगाते हैं, राय करना पड़ेगा, नहीं तो सब अगेंस्ट हो जाएंगे, राइट। बाबा ने स्वाहा किया तो युगल से पूछा, बच्चों से पूछा, रिश्तेदारों से पूछा। इतना सोल कॉन्शियस हुआ, इतना विदेही हुआ, इतना एवर रेडी बना, शरीर में आना और शरीर से परे होना, इतना बाबा का पक्का कर लिया कि युगल, जो इतनी भावना वाली युगल बाबा को परमेश्वर की तरह देखती थी। बाबा बिजनेस में जाते थे, दुकान पर जाते थे, तैयार होके जाते थे तो नाश्ता करा करके और उनकी पूजा करती थी, आरती करती थी, तिलक देती थी। इतना पति परमेश्वर। और बाबा इतना सोल कॉन्शियस हुए, इतना आत्म अभिमानी हुए कि उस युगल को भी बाबा पति नहीं दिखाई दिया, परमेश्वर नहीं दिखाई दिया, फरिश्ता दिखाई दिया, विदेही दिखाई दिया। यशोदा मैया पुरुषार्थ नहीं किया, बाबा का पुरुषार्थ, उनका पुरुषार्थ उनको बदल दिया, वाइब्रेशन बदल दिया।
इतना बाबा का डीप पुरुषार्थ हुआ, शरीर में आना, शरीर से परे होना, इतना डीप पुरुषार्थ शुरू से अंत तक बाबा ने किया कि आप लोगों ने सुना है कि बाबा मुरली सुना करके बच्चों को क्लास करा करके और आए हैं रात को 8:30-9 बजे, बिस्तर पर बैठे हैं पांव लटका करके चारपाई पर, अभी भी यादगार है वो चारपाई वही है, और दादियां सामने खड़ी है और उनको दृष्टि देते देते हाथ में हाथ दे दे करके एक सेकंड में बाबा अव्यक्त हो गए। सोचो कितना एवरेडी का पुरुषार्थ किया होगा, कितना शरीर से परे रहने का अभ्यास किया होगा। तो क्या हम लोग उस तरह के एवरेडी हैं? बनना तो है ना, या हम लोगों के लिए बाबा इशारा करेगा, मुरली में संदेश आएगा, भाई फलाने दिन एवर रेडी होना है, चलना है घर, आएगा क्या? नहीं आएगा ना। <clears throat> तो हमको एवर रेडी बनना है, डिटैच होना है, नष्ट मोहा होना है। निराकारी, निरहंकारी, निर्विकारी बाबा कहते हैं ना, लास्ट बाबा का वरदान है ना, महावाक्य लास्ट है ना, उसका अभ्यास किया। कब करेंगे? अंत में करेंगे? नहीं, अब भी करना है। ये बहुत अच्छा समय है, ऐसा मौका कहाँ भी कभी भी जिंदगी भी नहीं आएगा। ये नहीं सोचें दीदी का बहुत अच्छा यज्ञ में अधिकार है, स्नेह है, प्यार सबसे है, दूसरा डेट भी अगले साल भी यही डेट मिलेगा, ऐसा हो नहीं सकता है। इसलिए हमारे लिए अब भी ही समय है एवर रेडी होने का। मम्मा का पुरुषार्थ क्या था? ये अंतिम श्वास चल रही है, उन्होंने यही पुरुषार्थ किया। मम्मा के जीवन कहानी, मम्मा बॉम्बे में थी, रमेश भाई निर्भय भाई कहीं गाड़ी में उनको ले जा रहे थे, निर्भय भाई पीछे थे, मम्मा आगे थी और रमेश भाई गाड़ी चला रहे थे। सुना होगा शायद आप लोगों ने। और गाड़ी तो फास्ट ही जाती है, लेकिन रमेश भाई का ध्यान बोर्ड पर गया, बहुत अच्छा साइन बोर्ड था, गाड़ी आगे चली गई, बोर्ड तो अपने ही जगह पर रहेगा, वो पीछे हो गया।
रमेश भाई ने कहा, मम्मा वो बोर्ड देखा? मम्मा तो ऊपर है। फिर दोबारा कहा, मम्मा आपने वो बोर्ड देखा? कान तो मम्मा का खुला है। तो मम्मा रमेश भाई के तरफ मुंह करके कही, रमेश सेवा होता है तो मम्मा शरीर में होती है, नहीं तो बाबा के पास होती है, बोर्ड नहीं देखती है। देखो पुरुषार्थ एवर रेडी, बाबा वहां से वहीं बैठा दे, रेडी। मधुबन आए हैं यहीं बैठ जाएं, रेडी, एवर रेडी। ऐसा पुरुषार्थ, ऐसा गहन। ये शरीर हमारा नहीं है, हमारे लिए नहीं है, ये बाबा का अमानत है। पिछला संडे दो संडे मुरली चली, होली हंस लगातार। बाबा ने क्या कहा? बाबा ने कहा कि ये शरीर देवताओं का शरीर गोल्डन, ये ब्राह्मणों का शरीर डायमंड। ये डायमंड शरीर, ये डायमंड आंखें, ये डायमंड कान, ये डायमंड मुख क्या देख रहा है? किसमें मोह है? कौन अपना है? इस डायमंड से भी कोई प्यारा चीज हो तो बुद्धि जाए ना। कहां बुद्धि जा रही है? किसमें लटकी हुई है? सोचो। बाबा ने डायमंड दिया है संगम पर, तो इस डायमंड में, इस डायमंड दृष्टि से, इस डायमंड कान से क्या सुन रहे हैं, क्या देख रहे हैं, कौन मेरा है? बाबा ने तो कह दिया कि मेरा कुछ नहीं है। सफल कर दो, तेरा कह दो, सफल हो गया। बाबा ने कहा, यही कहा ना, तेरा कह दो। बाबा ये सब तेरा है, मेरा नहीं। मेरा और तेरे एक शब्द का ही अंतर है। तेरा कह दिए उसका है, भल उससे हम खा रहे हैं, उससे हम पी रहे हैं, उससे चल रहे हैं, परिवार की परवरिश हो रही है, लेकिन जवाबदारी उसकी है, क्योंकि हमने उसको हवाले कर दिया। जैसे शरीर हमने बाबा को तन मन धन तन दे दिया, तो ये बाबा की अमानत है ना। और बाबा ने इसको डायमंड रीति से ये किया है, यूज करने के लिए दिया है। फिर हमारी बुद्धि कहाँ है? मेरा कौन?
हम अपने आप को इतना तपस्या करके ये करें कि जो जिसका चलो मेरा मोह नहीं है, रिश्तेदारों का तो मोह होगा, लेकिन उसका भी मोह खत्म हो जाए। हम इतनी तपस्वी बने, इतना पावर हम अपने में इकट्ठा करें, भरें, जिधर जाएं लाइट ही लोगों को दिखाई दे, जिधर जाएं फरिश्ता दिखाई दे, जिधर जाएं संपन्न, उनको वाइब्रेशन मिले। वो बॉडी को ना देखें, आंखें ना देखें, फेस ना देखें, वो वाइब्रेशन उनको खींचे। जैसे हमारी दादियां कहाँ भी जाती थी, लोग उनको नहीं देखते थे, उनका वाइब्रेशन। पांडव भवन के गेट में विजिटर आते हैं, उनको वाइब्रेशन खींचता है। पांडव भवन के ईंट और पौधे नहीं खींचते हैं, वाइब्रेशन। इससे अच्छे अच्छे रिसोर्ट में वो पौधे हैं, लेकिन उनको लगता है कोई अलग स्थान पर आए हैं, वाइब्रेशन। उसी तरह हमारे शरीर से लोगों को वाइब्रेशन मिले, बाबा के शरीर से मिला, इसलिए बाबा को राय नहीं करनी पड़ी, सब सहयोगी बन गए। बाबा को राय नहीं करनी पड़ी, सारे लोग सहयोगी, रिश्तेदार, बच्चे, कोई अपोजिशन नहीं किया। नहीं बाबा आप क्या कर रहे हैं, आधा करो आधा नहीं करो। बाबा को क्यों? बाबा ने अपने आप को चेंज कर दिया, परिवर्तन कर दिया। एक बार की बात है, जसोदा मैया बाबा के लिए नाश्ता बना करके लाई, तो निर्मल शांता दादी लड़की है, ब्रिजेंद्रा दादी बहू है, पुत्र वधु। उन दोनों को कहा बच्चियां आप लोग बाबा को नाश्ता करा के आओ। दोनों ने जवाब दिया, मम्मी आप इतना प्यार से नाश्ता बनाई हो, आप ही बाबा को कराओ। जसोदा मैया क्या जवाब देती है? बोलती है कि मैं बाबा के पास जाती हूँ तो बाबा दिखाई नहीं देता है, फरिश्ता दिखाई देता है, श्री कृष्ण दिखाई देता है, नारायण दिखाई देता है। इतना परिवर्तन, चेंज। खाली ये कहानियां हम लोग सुनने के लिए नहीं, हम भी तपस्या करें, अपने आप को परिवर्तन करें। वो बच्चियों ने जवाब दिया, मम्मी हम लोग भी कुछ काम से बाबा के पास जाते हैं तो बाबा नहीं दिखाई देता है।
जो व्यक्ति इतना चेंज कर दिया उसको किसी से राय लेनी पड़ेगी? दुनिया राय लेने उनके पास आएगी, उनके राय पर दुनिया चलेगी। परिवार चला कि नहीं चला? उन परिवार ही क्या, सारा आज विश्व चल रहा है कि नहीं चल रहा है? बाबा के कदमों पर। बाबा के जाने के बाद हम लोगों ने कोई नया रास्ता नहीं निकाला है, दादियों ने कोई नया रास्ता नहीं निकाला है। उससे कदम पर कदम रख करके 5 लोग चले, 100 लोग चले, आज लाखों उसी कदम पर चल रहे हैं। वही मुरली है ना, वही महावाक्य है ना। बाबा ने चेंज, परिवर्तन, एवर रेडी। कभी भी बुलाहट हो जाए, श्वास का भरोसा हम लोगों को नहीं है। किसी का भरोसा है? किसी को विश्वास, किसी को भरोसा है कि नहीं अगला श्वास भी हमारे हाथ में है? नहीं है। तो किस चीज के इंतजार में है? एकदम एवर रेडी, कुछ नहीं देखना है। इस आंखों से अगर कोई रिश्तेदार खींच रहा है, अपने आप से पूछें, डायमंड, आपको डायमंड के एक कटोरी दे दिया जाए, डब्बी दे दे दीदी, उसमें क्या भरोगे? सोचो। बाबा ने डायमंड दिया है और हम बहाना करते हैं रिश्तेदार, हमारा मोह नहीं है दीदी, लेकिन बच्चे का मोह मेरे में है नहीं। मेरा मोह है तो बच्चा खींचता है। बाबा ने कहा इतना पावरफुल तपस्या करो, इतना आप में पावर आ जाए कि कोई कैसा भी विकारी व्यक्ति, कैसा भी देह अभिमानी व्यक्ति आपके पास आए, खराब नेगेटिव संकल्प लेकर के आए और आपकी दृष्टि पड़े, उसकी वृत्ति चेंज हो जाए। इसको कहते हैं एवर रेडी ना। या उस समय वो आए और फिर हम एवर रेडी बने, हम आत्मा हैं, हम आत्मा हैं, उसके वृत्ति चेंज होगा। पावरफुल एवर रेडी बाबा ने करके दिखाया। आप लोगों ने सुना होगा, बाबा को कोई कत्ल करने के लिए आया, मारने के लिए आया। दादियां उस खूंखार व्यक्ति को देख करके डर गई, वाइब्रेशन निकला उसके सकल सीरत से। दादियां बोली कि नहीं बाबा नहीं मिलेगा, नहीं बाबा से मिल के जाऊंगा। इतना जोर से बोला, दादियां डर गई और बाबा के पास आ गई। बाबा ऐसा ऐसा व्यक्ति है, मिलना चाहता है। बाबा ने कहा मेरा बच्चा है, अगर आया है मिलने के लिए क्यों तुम लोग रोकते हो, बुलाओ।
अब उस समय बाबा तपस्या करता, एवर रेडी बनता बनता एवर रेडी, हर कर्म करते एवर रेडी। बोला कि बुलाओ, और बाबा यही गद्दी है, यही रूम है, और बाबा गद्दी पर बैठा है। वो दरवाजे से अंदर आता है, उसको गुरु नानक की साक्षात्कार होती है। वो रोने लगता है, दंडवत बाबा के पैरों में पड़ जाता है। बच्चे क्यों रो रहे हो? ऐसे ऐसे बाबा मैं नियत लेकर के आया हूँ। बच्चे ऐसे पैसे लेकर के ऐसे गलत काम नहीं करते हैं। टोली खिलाया, विदाई कर दिया। तो कहने का भाव, बाबा ने ये सब सिखाया बताया, किसके लिए? हम बच्चों के लिए। इस तरह की परिस्थिति आएगी, आती है, एवर रेडी बनना है, तैयार हैं हम, चाहे कहाँ भी ये हमारी पेपर हो, कहाँ से भी आए, रिश्तेदारों से आए, दुनिया से आए, कहाँ भी आए, ट्रेन में आए, बस स्टैंड पर आए या एयरपोर्ट पर आए, हम रेडी हैं। कहाँ भी अटैचमेंट नहीं। बाबा हमेशा हर कर्म करके दिखाया, लेकिन खेलता था भी बच्चों से, सफाई भी करता था, गेहूं साफ करता था, लेकिन एवर रेडी बाबा के पास। एक बार की बात है, बाबा गेहूं साफ कर रहा था जमीन पर बैठ करके। उन दिनों में तो बेगरी पाट था, कुछ चेयर भी नहीं थी। जमीन पर बैठ करके मम्मा साफ कर रही थी, दादियां साफ कर रही थी। कुंज दादी किसी का कोर्स करा करके, एक बिजनेसमैन था, बहुत चातरक था, बहुत भावना वाला था, 7 दिन होटल में रह करके कोर्स करने आता था। कोर्स पूरा हुआ, बोला कि बाबा जी के दर्शन कर सकते हैं? कुंज दादी ने कहा हाँ हाँ, क्यों नहीं कर सकते हैं। जा करके बाबा को बोली, बाबा वो उसका कोर्स पूरा हो गया, बहुत अच्छा व्यापारी है, बहुत अच्छा बिजनेसमैन है, आप चलिए मिलिए। तो बाबा ने कहा बड़ा सरल रीति, बच्ची यहीं बुलाओ। अरे बाबा आप गेहूं साफ कर रहे हो, आपके लिए तो हम उसको परिचय दिया कि उसमें भगवान आता है, ये तो फरिश्ता है, और आप गेहूं साफ कर रहे हो, उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा? कुंज दादी बोलने में होशियार। तो बाबा मम्मा की तरफ देखा और मम्मा को कहा, मम्मा देखो कुंज को कितना देह अभिमान है।
कुंज दादी को बहुत खराब लगा, बोली कि चलो जो होगा डिसर्विस होगा हम लेके आते हैं। बाबा गेहूं साफ कर रहा है, ऐसा नहीं कि अभी वो आ गया आ रहा है तो हम तैयार हो जाएं, ये हो जाएं। एवर रेडी की बात कर रहा हूँ, तैयार हो जाएं, थोड़ा रुमाल फेस पर डाल लें, नहीं, गेहूं साफ कर ही रहा है। वो आया भाई, और बाबा तो जमीन पर बैठे थे, और बिजनेसमैन को जमीन पर कैसे बैठा है बाबा? बाबा भी खड़े हो गए, वो खड़ा था, खड़े हो गए। खड़ा बाबा हुए, विष्णु का साक्षात्कार हो गया उसको, विष्णु का साक्षात्कार हो गया और उसके आंखों से आंसू आने लगी। एवर रेडी था तो न, नहीं तो गेहूं साफ कर रहा है, क्या जरूरत है भगवान को याद करने की? गेहूं साफ कर रहे हैं। आप लोग बहनें घर में खाना बनाती हो, भाई बिजनेस में होते हैं, क्या जरूरत है बिजनेस में भगवान को याद करने की? जरूरत है नहीं। एवर रेडी, वहां से भी बुलाहट हो जाए। बाबा ने करके दिखाया हर कर्म में। अंतिम श्वास हमारी सब दादियों का था, 2 मिनट फ्री तपस्या। हमने जानकी दादी को, हम लोगों को मिलती थी, सुनाती थी। हमने दादी कुछ गहरी बातें सुनाओ जो हम लोगों ने सुना नहीं है, सुनाती थी। पूना में थी, बहुत सारी कन्याएं उनके पास थी, सब कन्याओं को ड्यूटी दे देती थी और चुपचाप एक कोने में बैठ जाती थी। और बहनें तो सो देखती रहती थी, सेवा करती रहती थी। 1 घंटा हो गया, 2 घंटा हो गया, दादी हिल नहीं रही है, क्या कर रही है? तो किसी ने पूछ दिया, दादी आप क्या कर रही हो? आ तो अपने को कूट रही हूं। सोचो, अभी तक ये वैरायटी नहीं, 14 साल भगवान के साथ तपस्या किया है। थोड़ा टाइम मिला, अपने ऊपर अटेंशन। चंद्रमणि दादी को देखा था, टीचर्स क्लास कराती थी, रूम में रेस्ट करने नहीं जाती थी, बाबा के कमरे में बैठ जाती थी। दादियों ने किया है। तो उसी तरह हम लोगों को भी 1 मिनट भी मिले बाबा के पास, ये हमारे पास लगन होगी तो होगा। बाबा को लगन थी, दादियों की लगन थी संपन्न बनने की, तो हम लोगों को भी लगन हो जाए, उमंग हो जाए। नहीं, इस भट्टी के बाद हम घर यहां से निकले फरिश्ता बन करके, एवर रेडी बन करके, नष्टो मोहा होकर निकले, हमारा मोह किसी में नहीं जाए। बाबा से बढ़ करके दुनिया में कोई है क्या जिसमें मोह रखें? और कोई हमारा है क्या जिसको हम अपना समझते हैं वो हमारा है? नहीं है।
डिटैच। बाबा ने हमारे को बोल दिया, बच्चे तुम आत्मा हो, तुमको घर जाना है, नई दुनिया में जाना है, इस पुरानी दुनिया में किससे मोह रखेंगे जी? बल्कि हमको इतनी तपस्या करना है कि हमारी तपस्या से हमारे रिश्तेदारों को प्रेरणा मिले और वो कहे, मम्मी आपसे बहुत अच्छा वाइब्रेशन मिल रहा है, मैं भी आश्रम कल से चलूंगी। बहू को कहने से वो आपके आश्रम नहीं आएगी, आपकी वाइब्रेशन से आएगी, आपके कर्म से आएगी, आपके व्यवहार से आएगी, ज्ञान से नहीं आएगी। तो हम लोगों को इतनी तपस्या करना है, किसी चीज में बुद्धि न जाए, कोई भी खींचे नहीं। सोचो, एक बेगर है, बच्चा है, टूटा फूटा कटोरी प्लास्टिक का या अल्युमिनियम का कटोरी लेकर के भीख मांग रहा है, फटा हुआ वस्त्र पहना है। कोई सेठ के बच्चा नहीं है और उस बच्चे को एडॉप्ट कर लेता है, घर में ले जाता है, तो बच्चा उसका ड्रेस चेंज कर देता है, सब कुछ उसका हो जाता है। उसको याद आएगा क्या हमारी कटोरी कहाँ है, हमारी टूटा हुआ शर्ट, फूटा हुआ ये बर्तन कहाँ है, भीख जाकर भूख लगी है, दरवान के पास चलो बाहर घर जाने की जरूरत नहीं है तो उनसे हम भूख भिक्षा ले आएगा। अरे हम भगवान के बच्चे हो गए, भगवान ने हमको एडॉप्ट कर लिया। महाशिवरात्रि है, बलि चढ़ते हैं लोग, हम भगवान के ऊपर बलि चढ़ गए, फिर भी हमारे को बुद्धि खींच रही है। कहाँ भगवान के दर्शन के लिए भगत आंखें खोल करके बैठे हैं, कहीं से लाइट आ जाए, कहीं से आवाज आ जाए। और हम बाबा के बच्चे, बाबा ने हमको अपने बर्थडे पर बुलाया, बच्चे आ जाओ। सोचो, मोदी जी का बर्थडे हो और आपको स्पेशल फोन आ जाए, कितनी खुशी होगी, सोचो। और भगवान के बर्थडे पर भगवान का फोन आया है जिस पर आप आ गए हो, इतनी खुशी है, इतनी इंपॉर्टेंस है। या पुरानी दुनिया, पुराना वस्तु, हमारा वस्त्र, हमारी अलमारी, हमारी जेवर खींच रहा है। अरे ये जेवर झूठी है बाबा, हमको गोल्डन जेवर, हमारा तो जो मकान होगा वो हीरे जवाहरात का होगा।
होगा या नहीं होगा? और कितना छोटा सा महल बंगला होगा सतयुग में? बोलिए, बंगला नहीं होगा, महल होगा। बताइए, बाबा महल दे रहा है और बंगला में हमारी बुद्धि लटकी हुई है। कहते हैं हमारा मोह तो बहुत मेहनत से बनाया है, बहुत उसमें हम ये किया है, जो धन था सब कुछ लगाया है, आपको क्या पता है, थोड़ा मोह तो जाएगा। अरे बाबा हमको महल दे रहा है, देखो तो सही हमारा महल कैसा होगा। वो भी एक जन्म के लिए महल नहीं दे रहा है, 21 जन्मों के लिए महल दे रहा है। तो बंगले में बुद्धि जाएगी, फ्लैट में बुद्धि जाएगी? नहीं जाएगी। सेवा के लिए है, जब तक इस शरीर में है उसके लिए है, आराम से है, डिटैच है, वो खींचेगा नहीं। बहुत अच्छी गाड़ी लेकर के आए, बहुत कीमती गाड़ी लेकर के आए, मोह रहेगा? पैसा है लेके आए, थोड़ा डेंट पड़ गया, थोड़ा कुछ हो गया, अपसेट होंगे या होते हैं? सोचो अपने आप से, हम सब पूछें। अरे हमारे लिए बाबा पुष्पक विमान दे रहा है, बोलता है, प्रॉमिस, भगवान प्रॉमिस करता है, बच्चे तुम्हारे महल के आगे पुष्पक विमान होगा। तो हमारा मोह उस गाड़ी में या पुष्पक विमान में? उस परमात्मा के लिए मुझे कितना प्यार है, सोचो। हमारी ड्यूटी है, हम बाबा के बच्चे हैं, हम सब फरिश्ता हैं, हम तपस्या अपने लिए नहीं कर रहे हैं, सारे विश्व को परिवर्तन के लिए कर रहे हैं। तो हमारी ड्यूटी है लोगों को कष्ट से निवारण करना। बच्चा है, कष्ट में है, उसको निवारण करना। वही मेरा बच्चा क्यों है? हम तो सारे विश्व हमारा बच्चा है, क्योंकि हम कौन हैं? पूर्वज हैं। एक ही बच्चा क्यों दिखाई देता है? ब्रह्मा बाबा बोर्डिंग खोला, कितने बच्चे आए, उनकी दृष्टि अपने बच्चे में गई, अपने बच्चे से भी वो दूसरे जो बच्चे आए उनको प्यार किया। अपने बच्चे को तो अपना बच्चा ही कहा, उनको क्या कहा? ये मेरे ठाकुर हैं, भगवान समझ करके उनको प्यार किया, पालना दिया। हमारी दादी गुलजार सुनाती थी, बाबा वो फ्रूट मार्केट में नई फ्रूट आता था, नई कुछ चीज आता था, बाबा भेजता था, हमारे ठाकुरों के लिए ले ले आओ।
हम लोगों को बच्चों को प्यार होगा, हमारे बच्चे को प्यार होगा, हम तो अच्छी चीज होगा, फटफट से बच्चा याद आएगा, उसके लिए गिफ्ट ले जाएं, उसके लिए ये ले जाएं, ये ले जाएं। अरे सारा विश्व ही हमारा बच्चा है, परिवार है, सारे विश्व के लिए क्यों नहीं सोचते हैं? किसी में कहीं से कुछ प्राप्ति हो तो मोह जाए ना। भगवान ने क्या नहीं दिया है, अब कहाँ बुद्धि जाएगी? सोचो, बाबा ने कुछ रखा है क्या? इतना भरपूर कर दिया है, इतना भरपूर कर दिया है कि कहाँ भी बुद्धि नहीं जाएगी। हम बल्कि हमारी बुद्धि जाती है, ये मेरा है। आज एक नर्स है, कितने पेशेंट को देखती है वार्ड में, सीरियस से सीरियस पेशेंट को देखती है, बहुत टाइम टू टाइम दवा खिलाती है, उसकी संभाल करती है। ड्यूटी पूरा होता है, इसमें मोह जाता है, एक सेकंड में ओवर दिया, चली गई। वो रात को बच्चा सीरियस हुआ, शरीर छोड़ दिया, या उसको डिस्चार्ज हो गया, वो चला गया, तो अभी भी आकर नहीं पूछती है। दूसरे बच्चे आ गए, दूसरे पेशेंट आ गए, उनकी सेवा कर रही है, उसके लिए आंसू नहीं बहा रही। अरे उसको तो मैं 8 घंटा इतना खड़े होकर के कितना मेहनत करके ये किया और वो बेचारा वो चला गया। नर्स को आंसू बहाती है, लेकिन कितनी अच्छी ड्यूटी देती है, टाइम टू टाइम हर चीज खिलाती है, दवाई खिलाती है। डिटैच, तो हम उनसे सीखे ना। बाबा ने हम लोगों को क्या बनाया है? आधार मूर्त बनाया है ना। तो आधार मूर्त का एक ही बच्चा होता है, एक ही परिवार होता है, सारा विश्व परिवार है। तो हमारी कहाँ भी बुद्धि हद में न जाए, कुछ नहीं। बाबा को लोग इतने अच्छे अच्छे गिफ्ट देते थे। उन दिनों में तो बेगरी पार्ट था, कमी थी यज्ञ में, बाबा रख लेते क्योंकि कमी है। डिटैच। पंजाब से माता स्वेटर बुन करके गरम अच्छी, बाबा ठंडी बहुत पड़ रही है, ये आपके लिए बुन करके मैं लाई हूँ, खरीद करके नहीं लाई हूँ, अपने हाथ से बुनी हूँ। हाँ बच्ची बहुत अच्छा है, बाबा पहनेगा, उससे ले लिया, टोली दिया, दृष्टि दिया, वो उधर गई, दूसरी पार्टी आई, अरे बच्चे बहुत ठंडी है, ये बाबा गरम स्वेटर देता है, पहनो। डिटैच, अपने लिए कुछ नहीं। जब हम इतना डिटैच होंगे तो दुनिया के लोग हमारे आएंगे पास। हमारी दादियां डिटैच, अपने लिए कुछ नहीं।
तरबूज वाली कहानी आप लोगों ने सुना होगा ना? नहीं सुना है। एक देखिए बाबा से उनका कितना दादियों का प्यार था। सर्विस में निकली अमृतसर में, एक कोई इतना बड़ा तरबूज देखकर आश्रम पर ले आया। दादी बोलती कि हम दो ही हैं, इतना बड़ा तरबूज, अरे ये बाबा को भेजें, वहाँ सब बाबा भी स्वीकार करेंगे, सब भाई बहनें भी स्वीकार करेंगे। और उस तरबूज पर लिख दिया बाप दादा माउंट आबू, और भेज दिया। ट्रेन में डाल दिया। ट्रेन में लुढ़कते लुढ़कते वो आबू रोड आ गया। और इतना पहले के लोग ईमानदार थे, नहीं तो टीटी छोड़ते, भाई इसमें कोई ये रसीद नहीं है, इसका कोई बिल नहीं है, कोई ये नहीं है, काट के खा लेते। नहीं, ये भगवान का है। इतना पावरफुल उनका ये था संकल्प, और वो बाबा के पास आ गया। सोचिए, हम संकल्प करेंगे, छोटी हो बड़ी हो, भगवान के पास पहुंचता है। हमारा प्यार कितना है। मनोहर दादी सुनाती थी, दिल्ली में सेवा पर निकली थी, रोटी खा रही थी, एक भाई आया, देखा कि दादी सूखी रोटी खा रही है, एक टीन घी का ला करके दे दिया, दादी सूखी रोटी नहीं खाना है, इस घी लगा के खाओ। दादी को क्या याद आ रहा है? नहीं, यज्ञ। बाबा के पास जाएगा, बाबा सूखी रोटी खाता है, भेज दिया। ये है यज्ञ के लिए प्यार, समझे ना। देखो उपराम हो जाएंगे। जितना जितना बाबा से प्यार होगा, जितना बाबा से लौ होगा, जितना उपराम होंगे, जितना बाबा के नजदीक रहेंगे, ये मोह कुछ नहीं है। हम बाबा से दूर रहते हैं तो ये लौकिक, ये भौतिक दुनिया खींचती है, माया पेपर लेती है। माया क्या है? हमारे संकल्पों का रचना है ना। बाबा क्या कहते हैं? टाइगर, पेपर टाइगर है, भगवान ने कहा है ना। फिर हर बातें तो बाबा ने हमको बताया है, हम किस आज्ञा के लिए इंतजार में हैं। इसलिए हमारी मोह हमारे डिक्शनरी में ना हो, हमको मोह भी है। मोह जीत राजा हमारी कहानी है, समझे? हम बच्चों की कहानी है। हम उनके यादों में इतना खो जाएं, हमारी बुद्धि कहीं नहीं जाए, बल्कि दूसरी के बुद्धि को भी हम ठीक करते हैं।
समझे नहीं? हो सकता है ना। हम इतना बाबा की यादों में, अरे यही संगम का समय थोड़ी घड़ी रह गई है। 86वां आज महाशिवरात्रि आप लोग मनाए हैं, 86 रहा क्या? सोचो, समय को भी नहीं देखो, दुनिया को देखो। और आप तो यूपी से आए हैं, प्रैक्टिकल दिखाई दे रहा है। कितना घड़ी रह गया है। हम इतनी तपस्या करके अपने को संपन्न बना लें, एवर रेडी कर लें, इशारा हो, यस बाबा हाजिर। कहीं भी कोई भी आसक्ति नहीं, कहाँ भी बुद्धि नहीं, कहाँ भी लगाव नहीं, कहाँ भी झुकाव नहीं, कोई मेरा नहीं, सब मेरे हैं, हम उसके हैं। ऐसा बाबा ने करके दिखाया। बाबा ने किसी को ज्ञान, बाबा का मोह नहीं था बच्चों में, बहुत मोह था। निमशांता दादी सुनाती थी, बाबा कहाँ भी जाता था बच्चों के लिए बड़े बड़े चॉकलेट, बड़े बड़े सौगात, बड़े बड़े चीज लाता था। मोह था, प्यार था तो लाता था ना। बाबा ने कभी डांटा नहीं, बच्चे कितना भी गलती किए, प्यार था तो नहीं डांटते ना। आप लोग माँ हैं, बहनें हैं, बैठे हैं, आपका बच्चा पोतरा कितना भी गलती करेगा, अगर वो प्यारा है तो डांटेंगे? नहीं डांटेंगे। तो बाबा डांटा नहीं है। निमशांता दादी सुनाती थी, एक बार वो लोग नारायण दादा, अभी दो तो दादा हो गए ना, ये छोटे छोटे थे, दुकान में गए, दुकान में हीरे की पुड़िया रखी थी, उठा कर लेके आ गए। बाबा गद्दी पर आए, देखा कि ये नहीं है, ये नहीं है। तो दुकान में वो जो बैठा था उससे पूछे, भाई कहाँ गया? आज तो बच्चे लोग आए थे, क्या क्या ले गए मुझे कुछ पता नहीं है। लेकिन तो बाबा घर गया, डांटा नहीं, क्यों लेके आए, तुम्हारे लिए ये तो तुम्हारे काम का नहीं है, कहीं गिर जाता, कहीं खो जाता तो कितना नुकसान हो जाता। बाबा ने शिक्षा नहीं दिया। बाबा के बुद्धि में क्या आया, अच्छी अच्छी अंगूठी ले जाएं, अच्छी अच्छी जेवर ले जाएं। अरे बच्चे तुम्हारे लिए बाबा तो इतना अच्छा अंगूठी लेकर आया है, इतना अच्छा चेन लेकर के आया है गले का, ये क्या करोगे? सब ला करके बाबा के आगे रख दिया, बाबा ये को दे दिया, उन्होंने बाबा ने दे दिया अंगूठी और हीरे के पुड़िया आ गई। देखो, हम कहते हैं कि हमारा बहुत मोह है, बहुत प्यार है। नहीं, तपस्या करें, वो सब ठीक हो जाएगा। दूसरे दिन उसको बेचना था बाबा को, अरे बच्चे ये पुराना हो गया, ये दे दो, दूसरा नया ले लो।
तुम मजदूर थोड़े हैं कि रोज रोज वही चीज़ पहनोगे, वही वही चीज़ खाओगे, नहीं, नई चीज़। बाबा इतना युक्ति युक्त चलता था सारी दुनिया के साथ, फिर भी बाबा ने गाली खाई, फिर भी बाबा ने पेपर दिया, लेकिन बाबा इतना लगन में मगन रहते थे, इतना बाबा को शिव बाबा से प्यार था, भविष्य से उनका प्यार था कि उनको भविष्य दिखाई देता था। यही हिस्ट्री हॉल है। बाबा मुरली चलाने आते थे तो बाबा मुरली चलाते चलाते ट्रांसलाइट ऑन कराते थे और कृष्ण को देख करके खगियां मारते थे। अरे बाबा, बूढ़ा बाबा शरीर छोड़ेगा, कल विष्णु बनेगा, कल कृष्ण बनेगा। कहाँ मोह की बात रही, नहीं। और उनकी डांस, उनकी उमंग, उनकी उत्साह देख करके सारे भाई बहने, सारे दादियां, सारे बच्चे, सब में उमंग। लौकिक याद नहीं आया। आप सोचो, छोटे छोटे बच्चे माँ बाप खींचेंगे नहीं, माँ बाप की याद आएगी नहीं, लेकिन बाबा ने इतना भरपूर किया, इतना ज्ञान योग पालना से सब कुछ इतना भरपूर किया कि सबके ऊपर समन आई और सबको भेज दिया, जाना पड़ा। घर में गए, उनके रिश्तेदार ले गए, उन्होंने सारी अलमारियां खोल करके दे दिया, ये जेवर तुम्हारे लिए है, ये पैसे तुम्हारे लिए, ये धन तुम्हारे लिए है। और उनकी बुद्धि बाबा में है, वो जेवर नहीं दिखाई दिया, वो धन नहीं दिखाई दिया, वो किचन में, वो भंडारे में वो 36 वो भोजन नहीं उनको दिखाई दिया, उनको बाबा दिखाई दिया। कोई एक दिन रहा, कोई 2 दिन रहा, कोई 5 दिन रहा, भूखे रहा, लेकिन उन्होंने टच नहीं किया। सोचो बाबा ने कितना उनको ये किया होगा। छोटे बच्चे नष्टो मोहा, नहीं तो जेवर से बच्चों को प्यार होता है, पैसे से प्यार होता है। माँ बुला रही है, पिताजी बुला रहे हैं, सोचो नहीं। ऐसा हम लोगों को बनना है। कैसी भी प्रलोभन माया लेकर के आए, रिश्तेदार लेकर के आए, समय पर भाई हर जगह प्रोग्राम में जाते हैं ना, कैसा भी प्रोग्राम हो, हम अपने स्थिति को डगमग ना करें, बल्कि वहां जाएं उस प्रोग्राम का वातावरण चेंज हो जाए।
ऐसा माहौल चेंज हो जाए। जैसे दादियां कहाँ सेंटरों पर जाती थी तो आप लोग ही अनुभव सुनाते हैं, मधुबन आ गया, दादी, एक दादी गई है, मधुबन उठा के लेके गई है, नहीं, उनके प्रेजेंस आपका सेंटर, आपका शहर मधुबन हो गया। उसी तरह हम लोगों को इतनी तपस्या करना है, जहां जाएं बाबा बाबा दिखाई दे, तब तो कहेंगे जिसकी इतनी सुंदर रचना वो कितना सुंदर होगा। गीत सुनने से नहीं, स्थिति बनाने से। इतना उमंग हो, इतना उत्साह हो, इतनी लगन हो, मुझे कुछ करके दिखाना इस भट्टी से। मौन में चले जाएं, खो जाएं, कहां भी आसक्ति न हो, कुछ खींचे नहीं। ब्रह्मा भोजन मिल रहा है, बात करने की जरूरत नहीं है। शिव बाबा से बातें करें, बाबा आज महाशिवरात्रि और आप हमारे को इतना अच्छा ब्रह्मा भोजन खिला रहे हो, दुनिया तरस रही है, देवताएं तरस रहे हैं, इंतजार में हैं, और हम कितने लकी हैं। भोग लगाइए, आंसू आए। इतना हम लकी हैं। शिवरात्रि के दिन लोग एक कणा दणा के लिए तरस रहे हैं और हमको इतना अच्छा, बाबा आप स्वीकार करो। हक रखो भगवान के ऊपर। हमारी दादियों ने हक रखा, ऐसे हक नहीं होता है, बहुत प्यार होता है तो हक होता है। दादी जानकी अनुभव सुनाती थी। एक दिन बाबा ने, साकार बाबा ने उसको बुलाया कि बच्ची आज बाबा के साथ आपका भोजन है। दादी खुश, भगवान बुला रहा है, बाबा बुला रहा है, दोपहर को भोजन। भल कैसा है, ऐसा लकड़ी का टेबल नहीं था, पत्थर था। आगे दो थाली आ गई, ब्रह्मा भोजन रखा है। बाबा पूछता है बच्ची बाबा आपको खिलाए या आप बाबा को खिलाओगे? अरे नहीं बाबा, 63 जन्म हमने खिलाया है, आज मौका है आप मुझे खिलाओ। सोचो, इतना प्यार हो भगवान से, इतना लव हो, इतना हुज्जत हो। है हम लोगों का इतना हुज्जत? हम कहें कि नहीं बाबा आप मुझे खिलाओ, माताएं बैठी हैं घर में, ब्रह्मा भोजन बनाओ, भोग लगाओ और बाबा को बुलाओ, बाबा आज आपको खिलाना है। इतना लव।
पूछना है क्या बाबा से? हमारे लिए बैठा है, वतन में बैठा है, किसके लिए? भक्तों के लिए नहीं। अब टाइम पूरा हो गया, बच्चों को इंतजार कर रहा है। सोचो, भगवान से बढ़ करके और कोई रिश्ता होगा क्या? कोई ये होगा क्या? नहीं। बस हम खोए रहें, कौन सा समय चल रहा है, क्या मिल रहा है, क्या प्राप्ति हो रही है, अपने आप से बातें करें, एकांत में बैठ जाएं। खाली हमारी योग लाल लाइट में ही नहीं हो, कहाँ भी बैठ करके उनसे बातें करें। देखो, इस तरह की हमारी स्थिति हो तो हम एवरेडी-Nastomoha होंगे। ओके, किसी को क्वेश्चन है तो इसलिए 5 मिनट हम आपको क्वेश्चन के लिए, वन वे नहीं, कोई भी क्वेश्चन आप पूछिए।
तो भ्राता जी के अनुभवों का सभी को लाभ मिला।